नमस्कार दोस्तों राइसन्स कर आज में पिर से एक बार आपका स्वागत है और इस वीडियो में आपको सुजुकी एक्सेस के फ्रांट और बेक ब्रेक लाइनर दोनों कैसे रिप्लेस करते हैं वो दिखाऊंगा आप अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो आपको गैरेज में रिपेस करने के लिए जाने के लिए जरूरत नहीं है आप चोटे मोटे रिपेस अपने घर पे खुद कर सकते हैं और बहुत पैसे बचा सकते हैं तो अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और रिपेर वीडियो देखे सबसे पहल कला ना है यह बहुत ही टाइट रहता है इसलिए आपको किसी की मदद लेने पड़ गी राड़ी की ऊपर बैठने के लिए और ब्रेक पगड़ के रखने के लिए तुमाईक कर आपको में फॉर्स बैकाम scand पर से निकलना है और इसलिए मैंने किसी को बाइक की उपर बिटाया है और वो ब्रेक दबाये हुआ है और मैं इदर एक लंबे पाइप का यूज करूंगा ताकि मुझे जादा फोर्स ना डालना पोड़े तो इदर मेरा नट लूज हो गया है तो अब मैं मेरे बाकी के चार स्क्रू टायर के वो निकालूंगा अब आप गाड़े में स्टैंड पे निकाल सकते हैं और पाकिंग ब्रेक का लॉक लगा के रखिएगा इसके बाद आपको निकलना है टायर के चारो नट अब ये चारो नट निकलने के बाद आपको एटायर जो है वो बैक तोड़ी बैंड करके निचे से स्लाइड करके बाहर निकालना है अगर बाहर नहीं आरहा है तो हवा का प्रेशर तोड़ा कम किजिएगा तोड़ा हवा छोड़के आप मेशन्रेंच वडूote निकालने के बद़ आपको जो नट اपने लुज करके रखा था कि आपको निकालना है पुरा अब आपको ब्रेक केबल का कनेक्शन जो है वह आपको छोड़ना है अब वो केबल निकालने के बाद आपको हतोड़ा लेकर पीछे से तोड़ा से हरके से हतोड़ाना है ताकि ये विल बहार आई जाए तो ये निकला मेरा विल बहार अब इधर आप देख सकते हैं ये है मेरे ब्रेक लाइनर्स तो इसको अभी मैं निकालूंगा इसे बैंड करके ये बहार निकलते हैं बहुत ही इजी है निकालने के लिए अब आपको पेट्रॉल लेके इसको अच्छी तरह से दो होना है पेट्रॉल और प्रेश लेके इसको अच्छी तरह से क्लीन कीजिए जिदर लाइनर्स बिटाते हैं उदर भी आपको अच्छी तरह से तूथ ब्रेश लेके क्लीन करना पड़ेगा क्योंकि इधर बहुत ही जमा हुआ रहता है दूल तो अब मैं इधर मेरे मेरे लाइनर्स जो है वो सेट करूंगा डालने से पहले पुराने वाले पेसे में वो स्प्रिंग निकालूंगा और इस नए वाले के उपर डालूंगा तो पहले आपको जैसे है वैसे रखने है और बाद में यह स्प्रिंग में उसके पर से निकालके इस लाइनर को फिक्स करूंगा यह यह लाइनर जो है वो मैंने शोरूम से लाए है इसको 326 रुपीज मेरे को पड़े है लाइनर्स डालते समय आप औरीजनल ही डालना अगर है और आप डुबलिकेट लैनरस डालेंगे तो आपको Oy prating response उतना अच्छा नहीं मिलेगा जितना ओरीजनल पर मिलता हो कभी भी आपने डैने रिप्लेस करते देखा रहेगा आपका ब्रेकिंग रिस्पॉंस उतना अच्छा नहीं रहता है तो उस वजह से है क्योंकि वह लाइनर्स डुब्लिकेट है तो ब्रेक लाइनर्स हमेशा ओरीजनली खरीद देगा तो इधर आप देख सकते हैं मैंने स्प्रिंग अल्रेडी नहीं लाइनर पर दाल दिये है तो अब मैं इसका फिटिंग करूंगा तो इधर अब देख सकते होल जैसा है वह इधर जाएगा और फ्लैट है वह साइड में जाएगा तो लाइनर्स आपको तोड़े बैंड करने है ऐसे लेकिन स्प्रिंग लगाए रहना है और एक लाइनर जो है वह आपको पहले पोजिशन में रखना पड़ेगा और दूसरा लाइनर कीच के ऐसा पोजिशन में डालना पड़ेगा अब बाद में प्रेस किया तो यह हो गया आपका लाइनर फिटिंग तो यह कवर वापस डालने से पहले मैं एक सैंड पेपर लेके इसको तोड़ा गिसूंगा ता समय आपको इसको तोड़ा हिलाना पड़ेगा ताकि यह ग्रूव में अच्छ तरसे बैट से बैटने के बाद आपको इदर वाइसर डालके यह नट जो है वह वापस डालना है यह नट अभी आप ज्यादा टाइट नहीं कर सकते हैं क्योंकि आप ब्रेक मार के गाड़ी को रख सकते हैं तो इसको इतना है टाइट को आपको टायर अभी बिठाना पड़ेगा अभी टायर बिटाने को आपको आपकी बैक ञाने पड़ेगी और तायर ऐसे निचे से भूदर कुछ में नहींकर बैक आपको तोड़ी दिख्यत होगी अगर आप अकेली होदो यसमें आ अभी नट्स टाइट करने से पहले मैं इसका ब्रेक का केबल जो है वो कनेक्ट करूंगा ताकि ब्रेक मारके रखके मुझे टाइट करने को मिलेगा अच्छी दरह से अघ्र्स करते समयं यह नट्स और यह केबल दोनों गुंते हैं इसलिए आपको पकड़ लेका एक साइट पकड़के रहना पड़ेगा और बाद में स्पैनर लेके एक साइट फिट पर ना पड़े गा अब टाइट करते समय इतना भी टाइट मत किजेगा कि आपका टायर ऐसे फ्री नहीं गुम सकता है ऐसा तो आपका टायर ऐसे फ्री गुमना चाहिए ब्रेक टाइट करने के बाद भी अब आपको ब्रेक लॉक डालना पड़ेगा और सब नट अब टाइट कर सकती है नट तो आपको पहले टाइट करना है इससे आपका टायर अच्छा टाइट फितिंग हो जाएगा और लास्ट में आपको यह में नट जो है वह अच्छी तर से टाइट करना है और इससे आपका पीछे का ब्रेक लाइनस पिटिंग करके हो गया है अब मैं रिपलेस करूँगा आग और बॉल्ट एक साथ गुमना जाए तो यह होल्ड करके आपको इस साइड में इसे निकालना है बॉल्ट पिये बॉल्ट निकालने के बाद आपको अपना स्पीडोमेटर केबल और ब्रेक केबल इदर से छोड़ना है निके बाद आपको एक तोड़ा लेके इस बॉल्ट पे ऐसे तोड़ा कट करना है और वह बॉल्ट बाहर निकालना है दूसरी साइड से अब शॉक्स को ऐसे पकड़ के आपको यह टायर बाहर निकालना है तो यह निकला मेरा टायर बाहर और आपाप अराम से इस बाइस को नीचे रखेगा अभी मैं ये liner का cover बहार निकालूगा और ये है मेरे front liners तो इसको मैं अभी same way में बैंड करके बहार निकालूगा इधर कुछ भी है तो आप इधर आप साप कर सकते हैं पेटरल लेके आपको इधर अच्छी तरह से अभी clean करना है अब सेंट पेपर लेके में इधर तोड़ा स्प्रेच चीज डालूगा और ये मेरे नए ब्रेक लाइनर्स और पुराने वाले ब्रेश से मैं स्प्रिंग निकाल के ये नए ये लाइनर्स पे डालूगा आप अधर में से हमिचे जैसे मैंने डाले तो एक लाइनर्स में पहले पोजिशन में डालके पद में दुसरा लाइनर्स कीच के पोजिशन में डाल दूगा अब मैं कवर फिर से वील पर डाल दूंगा और वील में अभी फिर से फिटिंग करूंगा अभी आइस्ता से आपको बाइक उपर निकलने हैं और टायर ऐसे नीचे से अंदर सरकटाना है अब इस टायर वापस टालते समय आपको ध्यान रखना है कि यह शॉक्स को एक एक्स्टेंशन रहता है यह वाला यह इस गैप में जाना चाहिए नहीं तो आपका टायर टिक से फिटिंग नहीं होगा तो इधर आप देख सकते हैं यह मेरा एक्स्टेंशन कैसे इस गैप में गया है तो यह है राइट पोजिशन टायर डालने का अब यह आप बोल्ट आर पार कर दीजिएगा और दुसरे साइड में पास कर दीजिएगा इधर आपको दुसरे साइड में शॉक्स जो है वो टि में आपको दुसरे साइड से पूश करके यह बोल्ट इधर देखे ऐसा आ गया है अब इसको अभी नट डालके रखेगा अब आपको अपना स्पीडोमेटर केबल पिर से वापस कनेक करना है और बाद में आपको अपना ब्रेक का केबल जो है वो कनेक करना है अब ब्रेक कन करने के बाद यह बोल्ट को टाइट करने के लिए मत बुलिएगा तो इस वीडियो में इतना ही दूस्तों मिद्ध है आपको मेरे वीडियो पसंद आया होगा अगर लाइक को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन का आता रहूंगा और कमेंट करने को मत बूलेगा तब तक अपना ख्याल रखें फिर मिलेंगे